नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS की इस डिजिटल दुनिया में। तो धारा 377 के बारे में आज हम लोग बात करेंगे, इसकी पूरी जानकारी और इसके प्रभाव के बारे में बात करेंगे, एग्जामिनेशन में आपका क्या-क्या पूछा जा सकता है, इन सब तथ्यों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने 6 सितंबर 2018 को समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से हटा दिया। इसके अनुसार आपसी सहमति से दो वयस्कों के बीच बनाए गए जो समलैंगिक संबंध हैं उनको अब अपराध नहीं माना जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं दीपक मिश्रा साहब, जस्टिस रोहिंटन नारीमन और A M Khanwilkar, D Y Chandrachud और जस्टिस इंदु मल्होत्रा, इनकी संवैधानिक पीठ ने इस फैसले पर सुनवाई दी। अब इसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके बारे में अगर हम लोग बात करें तो चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा साहब ने कहा कि समलैंगिकता लोगों को सम्मान के साथ जीने का अधिकार है। बेंच ने माना है कि समलैंगिकता जो है अपराध नहीं है और इसे लेकर लोगों को अपनी सोच बदलनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि धारा 377 जो है अतार्किक है, मनमाना और समझ से बाहर है, क्योंकि यह आपका एलजीबीटी समुदाय के समानता के अधिकारों पर रोक लगाती है। तो निजता का जो अधिकार है जो कि जीवन के अधिकार में समाहित है, यह आपका एलजीबीटी समुदाय पर भी लागू होता है। इस निर्णय के बाद आर्टिकल 14 जो कि समानता का अधिकार है, जहां पे समानता के अधिकार की व्याख्या है, आर्टिकल 15 जो धर्म, जाति, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव के बारे में है, आर्टिकल 19 जो कि भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में है, और आर्टिकल 21 जो कि जीवन का अधिकार और गोपनीयता का अधिकार है, इसके तहत किया गया। तो एक धारा 377 से कितने पॉलिटी के क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में बात करें, आर्टिकल 14, 15, 19 और 21, ये चार आर्टिकल्स जो है वो इंपॉर्टेंट हो गए इस साल के लिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं आईपीसी धारा 377 के बारे में। तो भारतीय दंड संहिता आईपीसी में समलैंगिकता को, समलैंगिकता को अपराध बताया गया है। आईपीसी की धारा जो 377 है, 377 है, उसके मुताबिक जो कोई भी पुरुष किसी पुरुष, महिला या फिर पशु के साथ प्रकृति की व्यवस्था के खिलाफ यौन संबंध बनाता है तो इस अपराध के लिए उसे 10 वर्ष की सजा या फिर आजीवन कारावास से दंडित किया जाएगा। उस पर जुर्माना भी लगाया जाएगा और यह अपराध जो है वो संज्ञेय अपराध की श्रेणी में आता है और यह आपका गैर जमानती होता है। तो जुलाई 2018 में सुप्रीम कोर्ट की कुछ डिसीजन आए, उसके बारे में हम लोग बात करें हैं। तो चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा साहब हैं इस टाइम पे, इनकी अध्यक्षता वाली पाँच सदस्यीय संविधान ने 17 जुलाई 2018 को धारा 377 की वैधता को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर अपना फैसला जो है सुरक्षित रखते हुए एक साफ किया था कि इसे कानून पूरी तरह से निरस्त नहीं किया जा सकता, इस कानून को पूरी तरह से निरस्त नहीं किया जा सकता।
कोर्ट ने कहा था कि ये दो समलैंगिक वयस्कों द्वारा सहमति से बनाए गए जो सेक्सुअल संबंध है, इस तक सीमित रहेगा। पीठ ने कहा, अगर धारा 377 को पूरी तरह से निरस्त कर दिया जाएगा तो अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। हम सिर्फ़ दो समलैंगिक वयस्कों द्वारा सहमति से बनाए गए सेक्सुअल संबंध पर विचार कर रहे हैं, यहाँ सहमति ही अहम बिंदु है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल है वो सहमति का है। पहले याचिकाओं पर अपना जवाब देने के लिए कुछ और समय का अनुरोध करने वाली जो केंद्र सरकार है, उसके बाद में इसे दंडात्मक प्रावधान की वैधता का मुद्दा जो है अदालत के विवेक पर छोड़ दिया था। इसके पहले भी 2009 में दिल्ली हाईकोर्ट का इसके ऊपर फैसला आया था। अब बात कर लेते हैं हम लोग L G B T U Q जो समुदाय है उसके बारे में, ऊपर जिसके बारे में हम लोगों ने बात की है। तो इस समुदाय के तहत लेस्बियन मतलब गे, बायोसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर और क्वीर आते हैं। एक अरसे से इस समुदाय की मांग है कि उन्हें उनका हक दिया जाए और धारा 377 जो है उसको अवैध ठहराया जाए। निजता का जो अधिकार है उस पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इस समुदाय ने अपनी मांगों को फिर से तेज कर दिया था। समलैंगिकता पर इन देशों में मौत की सजा है, जैसे सूडान हो गया, ईरान हो गया, बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पे आपका इसके मौत की सजा है। तो दुनिया में कुल तेरह ऐसे देश हैं जहां गे सेक्स को लेकर मौत की सजा देने का प्रावधान है। तो कितने देश हैं? तेरह देश हैं। समलैंगिकता कुछ देशों में मान्य भी है, बहुत सारे ऐसे देश हैं जैसे लग्जमबर्ग हो गया, इंग्लैंड हो गया, ब्राज़ील हो गया, फ्रांस हो गया, दक्षिण अफ्रीका हो गया, यहाँ पे ये सारी चीज़ें मान्य हैं। अब अगर इसकी पृष्ठभूमि के बारे में हम लोग बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2013 में दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले को पलटते हुए इसे अपराध की श्रेणी में डाल दिया था। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट के इसके विरोध में कई याचिकाएं मिली। आईआईटी के 20 छात्रों ने नाज फाउंडेशन के साथ मिलकर याचिका डाली थी और इसके अलावा अलग-अलग लोगों ने भी समलैंगिक जो संबंध है उसको लेकर दरवाजा जो है अदालत का वो खटखटाया था। तो सुप्रीम कोर्ट को धारा 377 के खिलाफ 30 से ज्यादा याचिकाएं मिली। याचिका दायर करने वालों में सबसे पुराना नाम जो है नाज फाउंडेशन का है, जिसने वर्ष 2001 में भी आपका धारा 377 को आपराधिक श्रेणी से हटाए जाने की मांग की थी। तो ये रहा आपका धारा 377। इसमें कौन-कौन से पॉलिटी के आर्टिकल्स जो हैं इंपॉर्टेंट है जो पूछे जा सकते हैं, और बाकी आपको ये सारी की सारी चीज़ें समझ में आ चुकी होंगी। तो आपके लिए एक क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि साउथ अफ्रीका में ये आपका मान्य है या फिर नहीं मान्य है। Thank you so much.